हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आमिर और आप देख रहे हैं Knowledge Hungama यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने AKTU के सेमेस्टर एग्जाम में कॉपी को कैसे लिखेंगे ताकि आपको अच्छा नंबर मिले। AKTU में सेमेस्टर एग्जाम जो होता है उसमें कॉपी को लिखने का सही तरीका क्या होता है जिससे कि आपको अच्छा नंबर मिले, तो इसी के बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आप कॉपी के बारे में जान लीजिए कि जो आपकी आंसर शीट होती है उसमें टोटल 32 पेजेस होते हैं, मतलब उसमें टोटल 32 साइड्स होते हैं। और जो आपकी कॉपी होती है वो लाइंड होती है, मतलब उसमें लाइन बने हुए होते हैं। तो जो कॉपी आपको मिलती है उस पर ऑलरेडी लेफ़्ट साइड में जो मार्जिन लाइन होता है वो ड्रॉ होता है, तो आप चाहें तो राइट साइड में उसका मार्जिन लाइन ड्रॉ कर सकते हैं और उसको रफ वर्क के लिए यूज कर सकते हैं और बीच में अपना कंटेंट लिख सकते हैं। तो इसमें आपको क्या काम करना है कि इसमें जो आपको कॉपी लिखनी है अपनी सेमेस्टर एग्जाम के लिए, उसमें सिर्फ और सिर्फ आपको दो पेन का यूज़ करना है, number one blue, number two black. इन्हीं दो पेन की यूज़ से आपको अपनी कॉपी को लिखना है। जो आप अपना आंसर नंबर लिखते हैं उसको आप ब्लैक पेन से लिखेंगे और उसको मिडल टॉप में लिखेंगे, मतलब ऊपर मिडल में, कॉपी के मिडल में ऊपर उसको आपको लिखना है और उसके नीचे आपको अंडरलाइन भी कर देना है। इसी तरह से आपको जो डेफिनेशन लिखना है या फिर जो आप कुछ उसमें और भी लिखते हैं, हेडिंग लिखते हैं, कोई और पॉइंट लिखते हैं, ये सभी चीज़ें आपको लेफ़्ट साइड में करनी है। लेफ़्ट साइड में करने के बाद उसको एक लाइन छोड़ के दूसरे लाइन से आपको उसका कंटेंट लिखना स्टार्ट कर देना है। मान लीजिए आप कोई ऐसा क्वेश्चन कर रहे हैं जिसमें कि उस क्वेश्चन के कई टाइप हैं और उसके हर एक टाइप को एक्सप्लेन भी करना है, तो उसमें आपको क्या काम करना है कि पहले हर एक टाइप को मेंशन करना है, फिर फर्दर उसके बाद हर एक टाइप को डिस्क्राइब करना है। इसको सबसे पहले वहाँ पे मेंशन कर देंगे, फिर उसके बाद एक एक टाइप को उठा के इसको आप नीचे डिस्क्राइब करते चले जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आप बिना मेंशन किए डिस्क्राइब कर देंगे, ऐसा आपको नहीं करना है, क्योंकि जो एग्जामिनर होते हैं उनके पास टाइम नहीं होती है आपका पूरा कंटेंट देखने के लिए। कई कई बार ऐसा भी होता है कि वो सिर्फ आपके टाइप देख के ही आपको नंबर दे देते हैं, तो आपको एक जगह पे सबसे पहले आपको उसके टाइप को मेंशन कर देना है। जैसा कि एक वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ था कि जो भी आप पैराग्राफ लिखते हैं उसको आप बहुत लंबा चौड़ा पैराग्राफ मत लिखिए, क्योंकि इतना लंबा चौड़ा पैराग्राफ कोई देखने नहीं जाता है, कोई भी एग्जामिनर उसको नहीं देखता है। उसको आप पॉइंट पॉइंट में उसको डिवाइड कर करके थोड़ा थोड़ा पोर्शन कर करके सब पैराग्राफ में उसको आप लिखिए। इसमें क्या होता है कि इसमें आपको फ़ायदा ये होता है कि एग्जामिनर का जो अटेंशन होता है वो आपके पॉइंट पे चला जाता है। और आपको क्या काम करना है कि आपको अपने कॉपी में हर एक क्वेश्चन के लिए एक सूटेबल डायग्राम या फिर चार्ट या फिर टेबल या फिर उसका एक एग्जाम्पल आपको उसमें मेंशन करना है। ये सभी चीज़ें जब आप उसमें लिखेंगे, ये सभी चीज़ें जब आप उसमें मेंशन करेंगे, तब जाके उस क्वेश्चन का, उस आंसर का इम्पैक्ट एग्जामिनर पे पड़ता है, उसकी वैल्यू बढ़ जाती है और उस पर आपको नंबर भी ज़्यादा मिलते हैं। और अगर आपको कुछ उसमें रफ़ करना है, जो भी आप आंसर लिख रहे हैं, जो भी आप क्वेश्चन कर रहे हैं, उसका कुछ अगर आपको रफ़ करना है तो उसको आप चाहें तो जो आपकी कॉपी होती है उसके सबसे लास्ट पेज पे, सबसे आखिरी पेज पे आप रफ वर्क कर सकते हैं। करने के बाद उसको आप क्रॉस करके उसको काट देंगे और ऊपर लिख देंगे कि रफ वर्क। या तो आप चाहें तो हर एक पेज के जो आपके राइट साइड में जो आपने मार्जिन लाइन ड्रॉ किया हुआ है उसके राइट साइड में भी थोड़ा बहुत कर सकते हैं। और अब आप अपने AKTU के सेमेस्टर एग्जाम जो होता है उसके क्वेश्चन पेपर के बारे में जान लीजिए। स्पेशली अगर आप बीटेक कोर्स से हैं तो उसके बारे में जान लीजिए। तो देखिए, अगर आप बीटेक कोर्स कर रहे हैं और बीटेक में फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर में हैं तो आपका जो क्वेश्चन पेपर आएगा उसमें टोटल 100 नंबर के क्वेश्चन होंगे। उसमें आपको 100 नंबर के क्वेश्चन करने होंगे। जो एक क्वेश्चन पेपर होता है फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर वालों के लिए, उसमें टोटल 3 सेक्शन होते हैं, section A, section B, section C. आपको तीनों सेक्शन करने होते हैं। और जो आपका फर्स्ट ईयर या फिर सेकंड ईयर वाले स्टूडेंट होते हैं उनका जो सेक्शन ए होता है उसमें टोटल 10 क्वेश्चन होते हैं। हर एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है और हर एक क्वेश्चन मैंडेटरी होता है, हर एक क्वेश्चन अनिवार्य होता है, हर एक क्वेश्चन को आपको करना होता है। तो ये जो क्वेश्चन होते हैं ये शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन होते हैं। इसमें जो आपको इसका आंसर भी लिखना होता है वो भी आपको शॉर्ट में लिखना होता है। ऐसा नहीं है कि आप इस 2 नंबर के क्वेश्चन के लिए बहुत ज़्यादा ज़्यादा लिख लीजिए, ऐसा आपको नहीं करना है। वहीं पर जो सेक्शन बी होता है उसमें क्या होता है कि उसमें आपको 5 क्वेश्चन दिए जाते हैं और हर एक क्वेश्चन अनिवार्य होता है, हर एक क्वेश्चन आपको करना होता है। और वहीं पे जो आपका सेक्शन सी होता है इसमें फिर आपको 5 क्वेश्चन दिए जाते हैं, लेकिन इसमें हर एक क्वेश्चन में फिर सब क्वेश्चन होते हैं। मतलब जैसे दे दिया कि जो आपके पांचों क्वेश्चन दिए हुए हैं उसमें से कई आपके हिस्से होते हैं ए बी सी ऐसे कर करके, तो उन सभी क्वेश्चन को आपको करना होता है। लेकिन ये जो आपका सेक्शन सी के क्वेश्चन होते हैं ये ऑप्शनल होते हैं, मतलब इसमें से कुछ क्वेश्चन आपको करने होते हैं और कुछ क्वेश्चन आपको नहीं करने होते हैं। ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड, ये सभी चीज़ें आप अपने क्वेश्चन पेपर में भी देखेंगे, वहाँ पे भी आप पढ़ सकते हैं। फिर भी मैं आपको पहले से ही एडवांस में कुछ बता दे रहा हूँ ताकि आप अपने माइंड में इस बात को ध्यान में रखे रहें। और जब आप क्वेश्चन पेपर लेंगे तो वहाँ पे आप देखेंगे कि लिखा हुआ होता है, इंस्ट्रक्शन होते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन करने हैं, कितना करने हैं, ये सभी चीज़ें वहाँ पे दी हुई होती हैं, तो आप वहाँ से भी पढ़ के समझ सकते हैं।